हेलो बच्चों, मैं आप लोग के लिए आज लेकर आया हूँ class 9th chapter 10 circle. Circle में हमने पहले वीडियो में हमने डिस्कस किए थे, सर्कल के सारे पॉइंट्स के बारे में बात किए थे कि सर्कल में कौन-कौन से पार्ट्स हैं, ठीक है, उसका क्या-क्या डेफिनेशन है, क्या फिगर था, हम सबके विस्तृत जानकारी दिए थे। ये मेरा सेकेंड वीडियो है सर्कल का। आप अगर वो वीडियो नहीं देखे तो सबसे पहले उस वीडियो को देख लें, ठीक है, क्योंकि हम इस वीडियो में जो हम लोग, अ, जो है सर्कल के अंदर थ्योरम जो है वो सारा थ्योरम हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, जिसमें पहला थ्योरम जो है हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, तो आप लोग बने रहें, ठीक है, देखते हैं। तो आज हम लोग क्लास चैप्टर सर्कल, सर्कल का पहला थ्योरम हम लोग देखेंगे, ठीक है। पहला थ्योरम है कि बहुत आसान है, ठीक है, आप लोग जो है यूँ समझ जाएंगे ये सर्कल, ये, अ, बहुत मज़ेदार जो है चैप्टर है, आप यूँ समझ सकते हैं। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो Like, subscribe और share करना ना भूलना, क्योंकि मैं प्रत्येक थ्योरम जो भी है सर्कल का जो भी थ्योरम है सारा हम थ्योरम करवाएंगे और एक्सरसाइज का भी हम क्वेश्चन करवाएंगे, ठीक है। तो आप मेरे चैनल पर बने रहें और पूरा वीडियो को देखें शुरू से अंत तक, ठीक है। तो आप देखेंगे कि थ्योरम नंबर 1 क्या कह रहा है, 10.1, prove that equal chords of a circle, circle subtended equal angle at the centre, ठीक है। बोला जा रहा है कि इक्वल कॉर्ड है, कॉर्ड जो है इक्वल है, कॉर्ड जो है इक्वल है, subtended equal angle at the centre. तो कॉर्ड इक्वल है तो हमको प्रूव करना है कि सेंटर पर बना हुआ एंगल जो है, ठीक है, सेंटर पर बना हुआ एंगल जो होगा, ये इस पर सेंटर पर बना हुआ एंगल जो होगा वो क्या होगा कि बराबर होगा, ठीक है, उसको प्रूव करना है। तो गिवन में क्या है कि हम सर्कल को सी ओ आर मान लेते हैं, ठीक है, let C O R be a circle in which A B equal जो कॉर्ड है जो आपस में बराबर है। और सी ओ आर का मतलब क्या हुआ, पूछोगे कि सी ओ आर का मतलब क्या हुआ, तो सी एक सर्कल है, सर्कल को सी कहते हैं, ओ उसका सेंटर है, आर उसका है, यानी सी ओ आर का मतलब सी एक सर्कल है, ओ उसका सेंटर है, आर एक रेडियस है। तो हमको प्रूव करना है कि angle A O B equal to angle C O D, ठीक है, angle A O B equal to angle C O D.
ठीक है, अब हम लोग प्रूफ में चलते हैं। प्रूफ में चलते हैं तो इस ट्रायंगल में ये ट्रायंगल जो दिख रहा है ए ओ बी, ये ट्रायंगल और ट्रायंगल सी ओ डी यानी ये ट्रायंगल, दोनों ट्रायंगल को क्या करते हैं हम, कॉन्ग्रुएंट कर देते हैं। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ए बी बराबर सी डी, ये तो दे रखा हुआ गिवन है, और O A equal to O C, O A equal to O C जो ये जो है इसके बराबर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो जो है रेडियस है, तो रेडियस के प्लुरल बोलते हैं उसको, रेडियाई बोलते हैं। तो ओ ए बराबर ओ सी हो जाएगा, रेडियाई हो जाएगा, और O B equal to O D, ये भी रेडियाई ही हो गया, ये भी रेडियस ही है। तो देखते क्या ये दोनों ट्रायंगल में तीनों साइड बराबर है, तो कौन सा क्राइटेरिया लगाते हैं, बोलो बोलो। हाँ, एस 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 क्राइटेरिया से triangle A O B congruent triangle C O D, दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो जब कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा A O B congruent triangle C O D, congruency के बारे में हम लोग नाइन्थ क्लास में, आ, आ, जो है नाइन्थ क्लास में चैप्टर ट्रायंगल में बहुत पढ़े हैं। ठीक है, तो ये कॉन्ग्रुएंसी का साइन है। तो A O B congruent triangle C O D हो गया, इसीलिए angle A O B equal to angle C O D हो जाएगा। ठीक है, ये सी पी सी टी से, सी पी सी टी के मतलब हो गया corresponding part of congruent triangle से ये प्रूफ हो गया, है ना मजेदार। हम्म, बहुत अच्छा है। चलिए आप इसको लिख लीजिए, समझ लीजिए, ठीक है, और Like और share कर दीजिए।